आज मैं आपके साथ बहुत ही डिफरेंट टाइप की चटनी शेयर कर रही हूँ, amrood ki chutney. ये बहुत ही टेस्टी बनती है, बस इतना ध्यान रखना है कि अमरूद ज़्यादा पका हुआ नहीं होना चाहिए। मैंने एक बड़ा सा अमरूद ले लिया है और उसे काट लिया है। इसका बीज वाला हिस्सा हमें चटनी में नहीं डालना है, इसलिए मैं इसे निकाल रही हूँ और अमरूद को छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। इन टुकड़ों को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया है। हाफ बंच के करीबन मैंने हरा धनिया ले लिया है, तीन से चार हरी मिर्च ली है। आप तीखा खाना पसंद करते हो तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। आधा इंच अदरक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच काला नमक। काला नमक ये हमारी चटनी के टेस्ट को काफ़ी बढ़ा देगा। आधा नींबू का रस लिया है और थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस लेना है। बस amrood ki chutney रेडी है। ये काफ़ी टेस्टी बनती है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।